सब्सक्राइब कीजिए dhyeya ias चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा dhyeya ias टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूं dhyeya tv पर। हम बात करेंगे डेली कर्रेंट अफेयर्स के एक खास सेगमेंट जिसका नाम है साप्ताहिक MCQ. इसमें हम कुछ मल्टी चॉइस क्वेश्चंस या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपके सामने रखते हैं, जिनको सॉल्व कर कर आप ये चेक कर सकते हैं कि अगर प्रारंभिक परीक्षा में कर्रेंट अफेयर्स के क्वेश्चंस आते हैं तो उनके लिए आप तैयार हैं या नहीं। तो आइए एक एक करके हम इस, अ, क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। उम्मीद करूंगा जैसे ही आपकी स्क्रीन पर प्रश्न दिखाई दे आपके पास मुझसे पहले सही आंसर हो, ना कि गलत। जल्दबाजी में गलत प्रश्न जो है कि गलत उत्तर मत दीजिएगा। प्रश्नों का सही उत्तर देना ही सबसे बड़ी चुनौती होती है और वही आपको देना। आइए हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। कोरोना वायरस के संदर्भ में कथनों पर आपको विचार करना है। पहला कथन है, यह सार्स बीमारी का एक अलग रूप है जो वर्ष 2002 और 2003 में आया था। अर्थात वर्ष 2002 और 3 में यह सार्स बीमारी जो आई थी इसी का एक रूप है कोरोना वायरस। इस स्टेटमेंट का मतलब ये है। वहीं दूसरा जो कथन है वो कह रहा है डब्ल्यू एच ओ ने पहले इसे महामारी घोषित किया और बाद में पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी। आपको डिसाइड करना है। कथन 3 है, इस समय एसिम्प्टोमेटिक केस 80% तक पहुंच गए हैं। अब देखिए, अब आपको क्या करना है, असत्य कथनों का चयन करना है। आप पहले कथन फिर से देख लीजिए, फिर से पढ़ लीजिए और जब आपको पता चल जाए कि कौन सा प्रश्न जो है हमारा स्टेटमेंट असत्य है तो आपके लिए विकल्प क्या है, काफी आसान है। लीजिए, अब आपके सामने विकल्प है। विकल्प है असत्य कथन का आपको चयन करना है, ना कि सत्य कथन का। ध्यान दीजिए थोड़ा सा। और इसमें आपको कथन असत्य बोला गया है कि केवल एक, ऑप्शन 2 जो है बी 1 और 2, सी केवल 2 और डी 2 और 3। अब आपको जो है कि, आ, असत्य कथन का चयन करना है। तो असत्य जो कथन है वह है आपका कथन नंबर 2, अर्थात डब्ल्यू एच ओ ने इसे, आ, पहले, आ, महामारी घोषित किया और बाद में पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी, ये जो स्टेटमेंट लिखा है यह गलत है, क्योंकि इसको सबसे पहले इसको जो है कि, आ, जो घोषित किया गया था वह पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी घोषित किया गया था और वह है 30 जनवरी को घोषित किया गया, जबकि महामारी बाद में घोषित किया गया और महामारी घोषित किया गया है इसको 11 मार्च को। आप समझ सकते हैं कि कितना अंतर है। अब देखिए है क्या, डब्ल्यू एच ओ जब के सामने जब भी कोई बीमारी आती है तो वो सभी देशों को एक पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी जब घोषित करती है इसका मतलब यह है कि डब्ल्यू एच ओ ने यह कह दिया कि यह हमारे सामने जो बीमारी है यह सबसे भयावह रूप में है, सभी देशों को अपने आप से प्रोटेक्ट करना है। अर्थात ध्यान दीजिएगा, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं कि डब्ल्यू एच ओ किसी बीमारी को महामारी घोषित करे यह बड़ा टर्म नहीं है, बल्कि पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी पूरे वर्ल्ड के कंसर्न में घोषित करना यह डब्ल्यू एच ओ का सबसे हाई लेवल का चेतावनी होती है। इसीलिए आज भारत और पूरे विश्व में यह जो है कि बात उठ रही है कि जब 30 जनवरी को ही डब्ल्यू एच ओ ने पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी घोषित किया, तभी देशों ने लॉकडाउन जैसी कंडीशन क्रिएट कर दिया होता तो आज यह दशा ना होती, जबकि अधिकांश देश इंतजार कर रहे थे महामारी का। जबकि डब्ल्यू एच ओ की स्थापना उसके फॉर्मेशन के समय ही कह दिया गया है कि जब पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी पूरे वर्ल्ड के कंसर्न में लाया जाए तो ये सबसे बड़ा है। तो कुल मिलाकर यह जो दूसरा स्टेटमेंट है यह गलत है। बाकी जो है कि यह जो तीसरा कथन है कि इस समय अधिकांश वर्ल्ड लेवल पर अगर देखा जाए तो 80% जो केसेस आ रहे हैं ये असिम्प्टोमेटिक्स आ रहे हैं। इसका मतलब ऐसे केसेस ज़्यादा आ रहे हैं जिनमें कोरोना के लक्षण नहीं हैं, ऐसे ही केसों को बोला जाता है असिम्प्टोमेटिक केसेस, और जिनमें केसेस आते हैं उनको बोलते हैं सिम्टोमेटिक केसेस। तो कहीं ना कहीं यह आपका तीसरा स्टेटमेंट भी सही है। और जो सार्स बीमारी थी ये सही बात है, पहले जानवर टू जानवरों में फैलती थी और दो हज़ार दो हज़ार तीन में इसका व्यापक प्रभाव चीन में ही देखा गया था और इसी के लिए वहां पे एक लैब भी बनाया गया था। तो कुल मिलाकर पहला और तीसरा कथन जो है कि बिल्कुल सही है। हमें चुनना था असत्य कथन, तो हमारा दूसरा कथन क्या है, असत्य है। आगे बढ़ते हैं। हाल के समय में फाइव आई चर्चा में बना हुआ था, इसके संदर्भ में अब फिर से आपको असत्य कथन का चयन करना है। अब क्या है टर्म क्या है, फाइव आईज। अब आप जानते होंगे क्या है, इसमें यूके, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और कनाडा शामिल है, आपको पता होगा। इसने वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी का अभी निरीक्षण किया है। तीसरा आपके पास जो स्टेटमेंट है, यह एक स्पेशल इंटेलिजेंस ग्रुप है। डी है, इसकी स्थापना 1943 में हुई थी। अब आपको बताना है कि फाइव आईज के विषय में अगर आप जानते हैं उसकी भी स्थापना और क्यों चर्चा में कारण में बना हुआ था, तो ये आपके लिए बहुत ही ईजी प्रश्न है। I hope आपने जो है कि सत्य कथन का चयन कर लिया होगा। और इसमें अगर आपने विकल्प चुना है बी अर्थात वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी का इसने अभी निरीक्षण किया है, तो स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि फाइव आईज में जिसकी स्थापना 1943 में हुई थी, यह जो है एक इंटेलिजेंस ग्रुप है, किसका, यूएसए, यूके, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और कनाडा का। इन्होंने अभी जो है कि चीन से कहा था कि वह जो है कि वुहान में जो इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी है वहां का निरीक्षण करना चाहता है, क्योंकि उनको शक है कि यहीं से ये वायरस फैला है और यह जो इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी है, यह चीन के वुहान शहर में जो वेट मार्केट है जहां पर सभी प्रकार के जानवरों के मांस मिलते हैं, वहां से सिर्फ आठ मील की दूरी पर, इसी के कारण वह इसका इन्वेस्टिगेशन करना चाहते थे, लेकिन चीन ने साफ मना कर दिया कि वह उस इंस्टीट्यूट तो छोड़ दीजिए, हम वुहान शहर का भी कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं होने देंगे। और इसके वजह से क्या है, यह चर्चा में बना हुआ था। इसमें काफ़ी कड़ी प्रतिक्रिया जो है कि फाइव आइज को लेकर चीन ने ऑस्ट्रेलिया को दी। ऑस्ट्रेलिया से इतना तक कह दिया कि अगर वो बार बार जो है कि इन्वेस्टिगेशन की बात करेगा तो उस पर कई तरह के प्रतिबंध लगा दिए जाएंगे। खैर आगे बढ़ते हैं। I hope आपने दोनों प्रश्नों के उत्तर सही दिए होंगे। तीसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, सार्क देशों के बीच हुए करेंसी स्वैप एग्रीमेंट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर फिर से आपको विचार करना है। कथन पहला है, यह एग्रीमेंट 2012 में हस्ताक्षरित हुआ था, आपको पता होगा। इसके तहत यूरो, डॉलर और भारतीय रुपए का विनिमय हो सकता है, अर्थात एक्सचेंज हो सकता है। कथन तीसरा है, इसमें न्यूनतम 100 मिलियन डॉलर और अधिकतम 400 मिलियन डॉलर कोई देश ले सकता है। अब आपको पता होगा यह क्या कथन है और ये पूरा तामझाम क्या है, तो इसमें आपको असत्य कथन का चयन करना है। आपने I hope असत्य कथन का चयन कर लिया होगा। अगर आपने इसका असत्य कथन ढूंढने का प्रयास किया होगा तो आपको पता चल गया होगा कौन सा असत्य कथन है। एक एक करके हम इसको चिन्हित कर लेते हैं कि एक पहला कथन है, यह एग्रीमेंट 2012 में हस्ताक्षरित हुआ था, बिल्कुल सही बात है। और इसका ये जो एग्रीमेंट था इसका पूरा नाम था framework on currency swap arrangement for SAARC. फिर से ध्यान दीजिए, ये जो एग्रीमेंट 2012 में हस्ताक्षरित हुआ था इसका क्या नाम था, framework on currency swap arrangement for SAARC country, इसका नाम था। 2012 में हस्ताक्षरित हुआ था, बिल्कुल सही है। इसके तहत यूरो, डॉलर और भारतीय रुपए का एक्सचेंज किया जा सकता है, बिल्कुल सही है। इसमें न्यूनतम जो है कि 100 मिलियन डॉलर और अधिकतम 400 मिलियन कोई डॉलर जो है कि कोई देश ले सकता है, ये बिल्कुल सही है। तो असत्य कथन, तो असत्य कथन इसमें कोई नहीं है, आंसर क्या होगा, डी। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, वो श्रीलंका के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चयन करना है। अब आपको फिर से श्रीलंका ने अब सार्क करेंसी स्वैप के तहत 400 मिलियन का करेंसी स्वैप लिया है। आपको पता है होगा कि इस, इसने लिया है कि नहीं लिया है। यहाँ की मुद्रा बहुत ज़्यादा अवमूल्यन हो गया है। यहाँ की मुद्रा जो है श्रीलंकाई जो रुपया है उसका बहुत अवमूल्यन हो गया है और इस समय एक डॉलर की कीमत एक सौ तिरानवे रुपये है, यह इसमें लिखा है। आगे है अगला जो स्टेटमेंट है कि श्रीलंका को अपनी आय का एक बड़ा हिस्सा विदेशी ऋण के ब्याज के रूप में खर्च करना पड़ता है। और डी है रबड़ से प्राप्त होने वाली आय श्रीलंका की आय का प्रमुख स्रोत है। आपको ढूंढना है असत्य कथन, फिर से ये रहा विकल्प आपके सामने। I hope आप आ, समझ गए होंगे कि असत्य कथन कौन सा है। अगर आपने असत्य कथन चुना है डी तो बिल्कुल सही है, क्योंकि श्रीलंका को जो है कि प्रमुख जो आय प्राप्त होती है वो टूरिज्म से होती है, अन्य जो है कि कृषि गतिविधियों जैसे चाय और बागानी कृषि से होती है, लेकिन रबड़ से नहीं होती। यह स्टेटमेंट क्या है, गलत है। ये सही बात है कि अभी श्रीलंका ने सार्क करेंसी स्वैप के तहत ही 400 मिलियन का जो है कि करेंसी स्वैप लिया है। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं इसने लोन लिया है, इसका मतलब है कि 400 मिलियन जो इसने करेंसी स्वैप लिया है बाद में क्या करेगा, वापस कर देगा। और यहाँ की मुद्रा का अवमूल्यन हो गया है, इस समय एक डॉलर की कीमत लगभग एक सौ तिरानवे रुपये है, ये मैंने आपको वीडियो में साफ साफ बताया था और ये बिल्कुल सही है। और इसके साथ साथ श्रीलंका इस समय चीन के कर्ज के तले दबा हुआ है। आपको पता है हम्बनटोटा पोर्ट और मटाला एयरपोर्ट विकसित करने के लिए जो है कि चीन ने बहुत बड़ा यहाँ पर निवेश किया है, ऋण दिया हुआ श्रीलंका को, और ऐसे ही बहुत सा और ऋण जो है कि श्रीलंका के ऊपर है जिनकी उनको ऋण अदा करना होता है, अर्थात उस पर ब्याज का भुगतान करना होता है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। डी स्टेटमेंट जो है कि वो गलत है। I hope थोड़ा सा भी अगर आप ज्योग्राफी भी इसकी समझते होंगे तो आपने प्रश्न को आसानी से कर लिया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान ने हाल ही फेक न्यूज को फैलाने के लिए किस देश के प्रिंसेस का फर्जी अकाउंट बनाकर भारत की छवि को धूमिल करने का प्रयास किया? देखिए प्रश्न तो है बहुत सिंपल सा, अगर आपने थोड़ा सा भी ध्यान दिया होगा तो ये प्रश्न काफ़ी आसान आपके लिए हो सकता था। तो इसका जो सही आंसर है वह आपने डिसाइड कर ही लिया होगा। अगर आपने सुन, इसमें देखिए विकल्प क्या है, सऊदी अरब, यमन, तुर्की, कुवैत और ओमान। I hope इसमें देखिए पांच विकल्प बनाए गए हैं थोड़ा सा प्रश्न कठिन करने के लिए। तो इसमें अगर ई आपने ओमान चुना होगा तो बिल्कुल सही है। ओमान की जो है कि प्रिंसेस का जो है कि एक फर्जी ट्विटर अकाउंट बनाया गया और उस पर जो है कि भारत विरोधी छवि प्रस्तुत की गई और भारत विरोधी चीज़ें लिखी गई। इसमें लिखा यह था कि ओमान की तरफ से था, ओमान की प्रिंसेस की तरफ से फर्जी अकाउंट जो था, जो कि ओमान के प्रिंसेस ने नहीं लिखा था इसलिए उसको फर्जी कहा जा रहा है, यह दरअसल पाकिस्तान ने लिखा था। और उस पर क्या लिखा गया था कि आ, लिखा यह गया था कि भारत में मुसलमानों के साथ जो है कि मुसलमान के जो भाई बहन हैं उनके साथ ओमान खड़ा है। अगर भारत सरकार ओमान के सॉरी इंडिया के मुसलमान भाई बहनों के साथ सही व्यवहार नहीं करता तो इसको कीमत उसकी चुकानी पड़ेगी। बाद में जब यहाँ पर इसकी इन्वेस्टिगेशन हुई तो पता चला ये तो अकाउंट ही फर्जी है और ये बात भी वो ओमान की प्रिंसेस की नहीं है। तो कहीं ना कहीं यह आपके लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न था, वन लाइनर था, लेकिन जो है कि अच्छा प्रश्न था। आगे बढ़ते हैं, trade in world military expenditure के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कर सही कोड का चयन कीजिए। अब देख लीजिए trade in world military expenditure, ये आपने नाम सुना होगा, आपको याद भी होगा। देखिए इसका पहला कथन क्या है, इसे इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट द्वारा जारी किया जाता है। अब आपको पता होगा जारी किया जाता है। हाल ही में आई इस रिपोर्ट में भारत तीसरे स्थान पर है, आपको पता होगा। भारत ने 2018 की तुलना 2019 में अपने सैन्य खर्च में 6.8% की वृद्धि की है। अब आपको क्या करना है, इसमें देखिए सही कथन के कूट का चयन करना है, अर्थात आपको जितने सही कथन है उनको चुनना है। तो पहला ऑप्शन है कि सभी कथन सही है, दूसरा है एक और दो, आ, तीसरा है सी विकल्प जो है एक और तीन, और डी है दो और तीन। I hope आपने जो है कि इसको डिसाइड कर लिया होगा। तो एक एक करके प्रश्न अगर हम कथनों का परीक्षण करें तो इसे इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट द्वारा जारी किया जाता है, बिल्कुल सही है। स्टॉकहोम में एक संस्था है जिसका नाम है इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट, उसके द्वारा जारी किया जाता है, बिल्कुल यह सही है। हाल में आई इस रिपोर्ट में भारत तीसरे स्थान पर है, यह भी बिल्कुल सही है, क्योंकि आपको पता है पहले स्थान पर सात सौ बत्तीस 732 बिलियन डॉलर का जो है कि खर्च किया गया है यूएसए के द्वारा, और 261 बिलियन अर्थात 261 बिलियन का सैन्य खर्च किया गया है चीन के द्वारा। वहीं भारत के द्वारा काफ़ी कम इकहत्तर बिलियन किया गया है, बावजूद भारत तीसरे स्थान पर है और उसके बाद रूस और सऊदी अरब का स्थान है। तो इस तरह से ये दूसरा कथन भी बिल्कुल सही है। तीसरा कथन है कि भारत ने 2018 की तुलना में 2019 सैन्य खर्च में 6.8% की वृद्धि की है, ये भी बिल्कुल सही है। इसलिए कथन हमारे कौन से सही कथन हमें चुनना था, सभी कथन सही है, आंसर होगा ए। आगे बढ़ते हैं और वह है स्पेशल three one, three zero one report. अब स्पेशल 301 रिपोर्ट के संदर्भ में असत्य कथन का आपको चयन करना है। तो यह रिपोर्ट जो है कि यूएसआरटी द्वारा जारी किया जाता है, आपको पता होगा। इसमें प्रायोरिटी वॉच लिस्ट और वॉच लिस्ट शामिल होता है। इसमें नाफ्टा के देशों को शामिल किया जाता है। भारत इसकी एक लिस्ट में शामिल है। आपको चुनना है असत्य कथन, एक एक कथन करके परीक्षण करते हैं। यह यूएसआरटी अर्थात यूनाइटेड स्टेट ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव द्वारा जारी किया जाता है, बिल्कुल सही है। यह क्या करता है, यूएसआरटी क्या है कि अमेरिका में जो व्यापार गतिविधियां होती हैं उन व्यापार गतिविधियों को संचालित करने के लिए, उनको बढ़ाने के लिए और कहाँ पर किस तरह से अमेरिका के व्यापार को क्षति उठानी पड़ रही है उसमें यह जो है कि ध्यान देने वाली संस्था है और यही स्पेशल 310 रिपोर्ट जारी करती है। इसमें प्रायोरिटी वॉच लिस्ट और वॉच लिस्ट होता है, बिल्कुल सही है। अर्थात जिन देशों में अमेरिका की कंपनियां कार्य कर रही हैं वहां की अमेरिकी कंपनियों के जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का अगर हनन होता है तो ऐसे देशों को शामिल किया जाता है प्रायोरिटी वॉच लिस्ट और वॉच लिस्ट में। ज़्यादा व्याख्या नहीं करूंगा क्योंकि बड़ा हो जाएगा, मैंने इसको बहुत अच्छे से समझाया, तो ये बिल्कुल दूसरा सही है। इसमें नाफ्टा के देशों को शामिल किया जाता है, नहीं ऐसा नहीं है। इसमें उन देशों को शामिल किया जाता है जहां पर अमेरिकी कंपनियों के जो है कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का हनन होता है, वह चाहे नाफ्टा अर्थात North America free trade agreement से बाहर के देशों या कहीं के भी देशों उसका शामिल नहीं है। तो इसमें असत्य कथन कौन सा है, सी। भारत इसकी एक लिस्ट में शामिल है, जी हाँ, प्रायोरिटी वॉच लिस्ट में भारत भी शामिल है। तो इस तरह से ये कथन बिल्कुल सही है। तो हमारा जो असत्य कथन हुआ वो हुआ सी, नाफ्टा का देशों को इसमें शामिल किया जाता है। आगे बढ़ते हैं और वह है कि बौद्धिक संपदा अधिकार के अंतर्गत क्या-क्या आता है, अर्थात इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के अंतर्गत आप क्या-क्या शामिल करते हैं, ये इसमें शामिल। पहला है, एक है copyright, patent, trademark, geographical indicator और इंडस्ट्रियल डिजाइन। अब आपको बताना है इसमें क्या-क्या शामिल होता है। विकल्प आपके सामने सब कुछ है। अगर आपने इसमें विकल्प का चयन किया है B one two three four five अर्थात सभी, तो बिल्कुल सही है। अर्थात कॉपीराइट मतलब जो कुछ भी आप लिखते हैं, पेटेंट जैसे आपने कोई प्रोडक्ट बनाया वो जो प्रोडक्ट है वह यूनिक आइडिया से आपका लगा है तो वह है। ट्रेडमार्क का मतलब होता है कि कोई चीज़ आपने बनाया है और वह चीज़ बनाने में क्या कंपोजिशन है, सब कुछ चीज़ जो आपका है वो है। ज्योग्राफिकल इंडिकेटर मतलब किसी क्षेत्र विशेष में जो बनाया जाता है। इंडस्ट्रियल डिजाइन मतलब इंडस्ट्री में जो भी कुछ प्रोडक्शन हो रहा है वो एक खास तरीके से होता है, तो ये सब चीज़ें। तो कुल मिला के ये सभी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के हिस्से हैं, सभी इसमें शामिल हों। आगे बढ़ते हैं, राइट इशू के संदर्भ में कथनों पर विचार कीजिए। अब आपको पता होगा राइट्स इशू क्या होते हैं। यह कंपनी के पहले से शेयर धारकों के लिए होता है। अब मुझे नहीं पता यह पहले से जो कंपनी के शेयर धारक हैं उनके लिए क्या मतलब है इसका। दूसरा कथन है समानता डिस्काउंट रेट पर होता है, ये तो पता नहीं किस दुनिया की बात हो रही है। कथन तीन है यह आईपीओ ही है जो कंपनी विशेष छूट पर निकालती है। I hope आपने जो है कि इसमें सत्य कथन के कूट का आपको चयन करना है। तो देख लीजिए ऑप्शन क्या है, केवल एक, बी है एक और दो, सी एक और तीन और डी। तो कथन आपको मुझे लगता है कूट तो देखना ही नहीं चाहिए, पहले ही जैसे प्रश्न आए आपको कथनों के हिसाब से यह डिसाइड कर लीजिए ना कौन कौन से क्या है सत्य, कौन कौन से असत्य है, या एक कर लीजिए कौन से सत्य हैं अपने, उसके बाद जितने बचेंगे सब असत्य हैं, तो उसके बाद केवल कूट में फिर अपना आंसर ढूंढिए, आसान हो जाएगा। चलिए राइट इशू के संदर्भ में अब क्या है, एक एक करके कथनों का परीक्षण। यह कंपनी के पहले से शेयर धारकों के लिए होता है, बिल्कुल सही है। राइट इशू का मतलब यह है कि कंपनी, मान लीजिए मेरी एक कंपनी है, उसके सौ शेयर धारक हैं और उन शेयर धारकों के लिए मैं डिस्काउंट रेट पर, छूट पर एक नए शेयर का निर्गमन करूँ और कहूँ कि सिर्फ यह आप ही खरीद सकते हैं, तो इसी को बोलते हैं राइट इशू। राइट इशू का मतलब है कि अधिकार उन लोगों को है जो पहले से शेयर धारक हैं, इसी को राइट इशू बोलते हैं। तो सामान्यतः डिस्काउंट रेट पर होता है, बिल्कुल सही है। तो पहले और दूसरा कथन बिल्कुल सही हो गया। ये आईपीओ ही है जो कंपनी विशेष छूट पर, जी नहीं, आईपीओ नहीं है। आईपीओ क्या होता है, जब कोई कंपनी जो है कि किसी भी स्टॉक मार्केट में लिस्टेड होने से पहले अपना प्रारंभिक जो शेयर निकालती है, अर्थात पहली बार जो शेयर लोगों को ऑफर किए जाते हैं उसको आईपीओ बोलते हैं। जैसे अभी आपने देखा एसबीआई कार्ड का आईपीओ देखा, अभी कुछ दिन पहले आईआरसीटीसी ने जो है कि अपने आईपीओ जारी की। अर्थात यह पहला वो स्टेप होता है जब कंपनी लोगों से कहती है कि आप हमारे शेयर खरीद कर आप क्या करिए, हमारे शेयर धारक बन जाइए, उसको बोलते हैं आईपीओ। तो यह आईपीओ नहीं होता, यह आई ये क्या है कि जिन लोग पहले से कंपनी से जुड़े हैं, जो शेयर धारक हैं, उन्हीं को अपनी कंपनी का और फायदा पहुंचाने के लिए, उनकी हिस्सेदारी को और बढ़ाने के लिए जो इस इशू शेयर जारी किए जाते हैं, इसी को बोलते हैं राइट इशू। तो देखिए आपको क्या है, सत्य कथन का चयन करना है, तो इसमें पहला और दूसरा अर्थात आंसर होगा क्या, बी एक और दो क्या है, सही है। यह आईपीओ ये जो कंपनी विशेष छूट निकालती है, कथन गलत है, तो इसलिए क्या होगा, आपको तीन नहीं चुनना है। अगर तीन नहीं चुनना है तो देखिए सी और डी तो पहले ही कट गए थे, बचा कौन सा था, एक। तो इसमें देखिए यह जो कथन दो है सही है, तो इसलिए आपको आपके पास विकल्प एक ही बचता है कि आप बी का चयन करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेंट्रल विस्टा के संदर्भ में असत्य कथन का चयन करना है। आपको पता होगा सेंट्रल विस्टा क्या है, I hope. चलिए इसका विस्तार इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन तक सीमित है, अब आपको पता होगा। यह 3.2 किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है। यहाँ के, यहाँ भारत के प्रमुख प्रशासनिक एवं कार्यालय स्थित हैं होगा। यहाँ के अधिकांश रचनाएं 1930 के दशक में निर्मित हुई हैं। आपको बताना है कि इसमें असत्य कथन कौन सा ऐसा कथन है जो सही नहीं है। चलिए अब इसको एक एक करके परीक्षण करें। इसका विस्तार इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन तक सीमित है, बिल्कुल गलत है। इसमें संसद परिसर का पास का जो क्षेत्र है पूरा आता है। मैंने आपको दिखाया भी था, इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन और फिर संसद भवन का पूरा जो सचिवालय वाला पूरा जो क्षेत्र है, ये सभी क्षेत्र इसमें आते हैं। तो स्टेटमेंट पहला गलत है। यह 3.2 किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है, बिल्कुल सही है। यह यहाँ पर आपको नॉर्थ ब्लॉक, साउथ ब्लॉक, राष्ट्रपति भवन, संसद हाउस, ये सब जो है कि पार्लियामेंट हाउस सभी यहीं पर मिल जाएंगे। तो यहाँ पे भारत के प्रमुख प्रशासनिक कार्यालय स्थित हैं, बिल्कुल सही है। यहाँ के अधिकांश रचनाएं जो है कि 1930 के दशक के में निर्मित हुई थी, बिल्कुल सही है। आपको पता है कि जब क्या किया गया था, राजधानी परिवर्तित की गई थी 1911 में जो है कि कलकत्ता से दिल्ली, तभी इसका निर्माण किया गया था। और इसका जो निर्माण किया गया था एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर के द्वारा किया गया था और 1931 तक इसकी संरचना लगभग बन गई थी। तो ये पूरा, तो कुल मिला के आपका बी सी डी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। आपका जो पहला स्टेटमेंट है ये बिल्कुल गलत है। आगे बढ़ते हैं, सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के संदर्भ में अब आपको बताना है। यह सेंट्रल विस्टा रीडेवलपमेंट प्लान का हिस्सा है, आपको पता है। इसके तहत 2022 तक नया संसद भवन निर्मित किया जाएगा। तीसरा कथन है, म्यूजियम, प्रधानमंत्री आवास, नए सचिवालय का निर्माण इसमें शामिल है सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट में। I hope आपने इसको भी जो है कि सॉल्व कर लिया होगा, ये भी आपके लिए काफ़ी प्रश्न जो है कि इजी रहा होगा। तो बिल्कुल सही है, जो है कि ये सेंट्रल विस्टा रीडेवलपमेंट प्लान का हिस्सा है। वर्ष 2019 में दरअसल यहाँ पर क्या हुआ था कि हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स जो है कि विभाग द्वारा इसको रीडेवलप करने, अर्थात इस पूरे क्षेत्र में भारत की आवश्यकताओं को, प्रशासनिक ज़रूरतों को देखते हुए इस पूरे विस्टा क्षेत्र को, सेंट्रल विस्टा क्षेत्र को रीडेवलप करने का प्लान प्रस्तुत किया गया था और उसी के तहत सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट लाया गया है जो लगभग बीस हज़ार करोड़ रुपए का है। इसमें म्यूजियम बनाए जाएंगे, प्रधानमंत्री आवास, नए सचिवालय बनाए जाएंगे जो इंडिया गेट से लेकर राष्ट्रपति भवन तक होंगे। ये मैंने आपको जो है कि कल या परसों की वीडियो में इमेज के साथ आपको बताया था। तो बिल्कुल, तो कुल मिलाकर इसके जो सभी जो है कि असत्य कथन का आपको चयन करना है, इसमें कोई भी असत्य कथन नहीं है, सभी कथन क्या है, सही है, इसलिए आपको आंसर होगा डी। आगे बढ़ते हैं।
अगला जो प्रश्न है, हाल ही में आई एक रिपोर्ट जो है जिसका नाम है Covid nineteen crisis through a migration जो है कि लेंस के संदर्भ में असत्य कथन का चयन कीजिए। रिपोर्ट का नाम ही बड़ा खतरनाक है, अब आपको असत्य कथन का भी चयन करना है। देखिए आप कर पाते हैं कि नहीं। यह विश्व बैंक द्वारा जारी किया जाता है, आपको पता होगा जारी किया जाता है कि नहीं किया जाता है। इसमें कहा गया है कि आने वाले समय में रेसिज्म और जेनोफीबिया की प्रवृत्ति बढ़ेगी। अब आपको पता होगा रेसिज्म क्या होता है, जेनोफीबिया क्या होता है। भारत को दो हज़ार उन्नीस की तुलना में चौंतीस प्रतिशत कम रेमिटेंस प्राप्त होगा, इसमें कहा गया है। शायद अभी तक आए महामारी में कोरोना का आर्थिक प्रभाव सबसे ज़्यादा होगा। आपको चुनना है असत्य कथन। I hope आपने एक असत्य कथन चुन लिया होगा। तो एक एक करके परीक्षण करते हैं इनका। तो जैसा कि इसका पहला कथन है कि यह विश्व बैंक द्वारा जारी किया जाता है, बिल्कुल सही बात है। विश्व बैंक की एक जो है कि रिसर्च विंग है, यूनिट है, जिसका नाम है माइग्रेशन एंड रेमिटेंस यूनिट, उसके द्वारा जारी किया जाता है, बिल्कुल सही है। क्योंकि हम जो विश्व बैंक की शाखा है माइग्रेशन एंड रेमिटेंस यूनिट, वो वर्ल्ड बैंक के ही अधीन है, उसी के तहत काम करती है, इसलिए हम वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट भी बोल सकते हैं, इसमें कोई गलत नहीं है। इसमें कहा गया है कि रेसिज्म और जेनोफोबिया, रेसिज्म मतलब नक्सल, सॉरी नस्लवाद, नक्सलवाद मत करिएगा, नस्लवाद, नस्लवाद का मतलब होता है कि आप अलग नस्ल के हैं, गोरे हैं, काले हैं, समथिंग। और जेनोफोबिया का मतलब बाहर से आए लोगों के प्रति घृणा की भावना बढ़ना। तो कहा गया है कि नस्लवाद बढ़ेगा और जेनोफोबिया के प्रति बढ़ेगी, इसमें बिल्कुल सही कहा, कहा गया है, इस रिपोर्ट में कहा गया था। दो हज़ार उन्नीस की तुलना में भारत को चौंतीस प्रतिशत कम रेमिटेंस प्राप्त हुआ। जी नहीं, तेईस प्रतिशत रेमिटेंस कम प्राप्त होगा। भारत को दो हज़ार बीस में तिरासी यूएस डॉलर जो है कि तिरासी बिलियन, ध्यान दीजिएगा, तिरासी बिलियन यूएस डॉलर प्राप्त हुआ था। और इस साल जो है कि दो हज़ार बीस में दो हज़ार उन्नीस की तुलना में तेईस प्रतिशत कम जो है कि यूएस डॉलर प्राप्त होगा रेमिटेंस से, अर्थात यह होगा लगभग चौंसठ बिलियन यूएस डॉलर। तो इस तरह से यह जो तीसरा स्टेटमेंट है, यहाँ पे बस थोड़ा सा खेल किया गया है कि तेईस प्रतिशत की जगह चौंतीस प्रतिशत लिख दिया गया है। तो अगर आंकड़ों पे थोड़ा सा पकड़ कमजोर हो तो प्रश्न गलत हो, हो सकता है। तो कुल मिलाकर ये स्टेटमेंट सी जो है कि गलत है। अभी तक आए महामारी में कोरोना का आर्थिक प्रभाव सबसे ज़्यादा होगा, ये बिल्कुल उसने जो है कि पूरी रिपोर्ट दी है इस संस्था ने। उन्होंने कहा है कि जो कोरोना का प्रभाव है, चूँकि इस समय इकोनॉमी का आकार बढ़ा है, सभी पूरे विश्व में लॉकडाउन है, ना कि क्षेत्रीय रूप में, इसके कारण जो है कि इसका आर्थिक प्रभाव सबसे ज़्यादा हो। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित, निम्नलिखित देशों में, भारत के पड़ोसी देशों में कम रेमिटेंस की कमी वर्ष दो हज़ार किस देश में होगी? अर्थात ये भी इसी रिपोर्ट से रिलेटेड है कि भारत के जितने पड़ोसी देश हैं वर्ष दो हज़ार उन्नीस की तुलना में दो हज़ार बीस में सबसे कम रेमिटेंस की प्राप्ति किसे होगी, यह आपको बताना है। आपके पास जो है कि आ, ऑप्शन है पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश और नेपाल। तो देखिए क्या होगा, इसमें सबसे कम जो प्राप्ति होगी रेमिटेंस की वो होगी नेपाल को। एक्चुअली है क्या, देखिए पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश की जनसंख्या ज़्यादा है और यहाँ की संख्या ज़्यादा संख्या में लोग बाहर रहते हैं, और जो इसके वजह से क्या होगा, कि यहाँ पर नेपाल को कम रेमिटेंस प्राप्त होगा, ऐसा इस रिपोर्ट में कहा गया है। ये थोड़ा सा ज़्यादा फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन टाइप का था। खैर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है H one H one B visa के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर अब आपको विचार करना है। अच्छा कॉन्सेप्चुअल प्रश्न है ये। यह अस्थायी रूप से अमेरिका में रहकर काम करने की अनुमति प्रदान करता है, आपको पता हो। कथन दो है, इसे प्राप्त करने का न्यूनतम मानक ग्रेजुएट होना है, हो सकता है। कथन तीन है, प्रत्येक वर्ष पैंसठ हजार इस प्रकार का वीजा दिया जाता है। आपको चुनना है असत्य कथन। अब आपको असत्य कथन ढूंढिए इसमें कौन सा है। तो एक एक करके अगर हम कथनों का जो है कि प्रश्न करें तो आपको मिल जाएंगे। हमें ढूंढना है सत्य कथन, ध्यान रखिएगा। तो यह अस्थायी रूप से अमेरिका में रहकर काम करने की अनुमति प्रदान करता है, बिल्कुल सही है कि जैसे मान लीजिए आप विप्रो, टीसीएस किसी कंपनी में, मान लीजिए माइक्रोसॉफ्ट, गूगल किसी कंपनी में अगर आपको एम्प्लॉय बनना है तो आपको जो है कि वहाँ कंपनी क्या करेगी, सबसे पहले आपको एच वन बी वीज़ा दिलवाएगी और उसका मतलब है कि आप जाइएगा, कुछ दिन वहाँ पे आपको काम रहने करने की अनुमति मिल गई वहाँ रहकर, लेकिन जैसे ही उस वीज़ा की अवधि खत्म हो जाएगी फिर आपको जो है कि जो है कि अपने देश आना होगा। तो बिल्कुल सही है पहला स्टेटमेंट। उसे प्राप्त करने का न्यूनतम मानक ग्रेजुएट, जी बिल्कुल सही है कि आपके पास न्यूनतम क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन होनी चाहिए या उसके इक्विवेलेंट डिग्री होनी चाहिए। ध्यान दीजिए ग्रेजुएट या उसके इक्विवेलेंट, तो कहीं ना कहीं यह स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। प्रत्येक वर्ष जो है कि पैंसठ हज़ार इस प्रकार का वीजा दिया जाता है अमेरिका के कानून के तहत, अभी बिल्कुल सही है। और इस तरह से सत्य कथन का हमको चयन करना है, तीनों कथन हमारे सत्य हैं, आंसर होगा डी। आगे बढ़ते हैं, वो भी एच वन बी वीजा के संदर्भ में ही है कि visa H one B visa धारण करने वाले कितने प्रतिशत लोग ग्रीन कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं, आपको बताना है। ऑप्शन है उन्नीस प्रतिशत, इक्कीस प्रतिशत, तेईस प्रतिशत और चौबीस प्रतिशत। यह जो है कि प्रश्न तो देखिए है तो फैक्चुअल, लेकिन इसके पीछे भी काफ़ी बड़ा कॉन्सेप्ट है। I hope जो है कि आपने इसको डिसाइड कर लिया होगा, इसको आपको तुरंत पता चल गया होगा। तो इसका आंसर है डी, चौबीस प्रतिशत लोग जो है कि क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं। देखिए है क्या एच वन वन वीजा, जैसे कि मैंने बताया कि कोई व्यक्ति वहाँ काम करने गया, उसको क्या होता है जब लगता है कि अमेरिका मुझे काम मिल सकता है, मैं यहीं पर रह जाऊँ, तो क्या करता है ग्रीन कार्ड के लिए अप्लाई कर देता है। और ग्रीन कार्ड को कैरी करने के बाद क्या होता है, वह वहाँ की नागरिकता के लिए अप्लाई कर देता है। तो यह जो संख्या है H one one B visa की, यह क्या है कि इसमें जो लगभग चौबीस प्रतिशत लोग ग्रीन कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं। इसी कारण यूएसए में क्या है, जनसंख्या जो ज़्यादा है वो बाहर से आए लोगों की वजह से जनसंख्या बढ़ती है, ना कि वहाँ के लोगों से। तो कई बार आप प्रश्न कर सकते हैं, चूँकि वहाँ पर जो जन्म दर है वहाँ पर वो कम है, उसके बावजूद जनसंख्या वहाँ पर ज़्यादा क्यों है, तो उसके पीछे कारण है कि बाहर से लोग आते हैं काम करने और फिर वहीं के निवासी हो जाते हैं ग्रीन कार्ड धारण करने के बाद। और इस तरह से क्या है, लगभग चौ लगभग वन फोर्थ पॉपुलेशन क्या कर रही है, इसके लिए अप्लाई कर रही है। खैर आगे बढ़ते हैं, आपने प्रश्न सॉल्व जरूर सही सॉल्व किया होगा। अगला है हिजबुल्लाह के संदर्भ में असत्य कथन का चयन कीजिए। ये देखिए, ये तो आज का ही वीडियो का आपका प्रश्न है। इसका निर्माण लेबनान के सुन्नी समुदाय द्वारा ईरान के सहयोग से किया गया था। ईरान थोड़ा सही कर लीजिएगा, बड़ी की मात्रा रहेगी। खैर।
अब आपको चुनना है असत्य कथन। यह आर्मी संगठन एवं राजनीतिक पार्टी दोनों रूप में कार्य करने वाला संगठन है, आपको पता होगा। हिजबुल्लाह पार्टी का अर्थ होता है अल्लाह की पार्टी, यह जो एक स्टेटमेंट है। हिजबुल्लाह को आतंकी संगठन घोषित करने वाला पहला देश यूएसए था। अब आपको क्या करना है, असत्य कथन का चयन करना है। चारों कथन आपके स्क्रीन पर है। अगर आपने आंसर ए डिसाइड किया है ये तो बिल्कुल सही है, क्योंकि इसका जो निर्माण किया गया था वह लेबनान के सुन्नी समुदाय द्वारा नहीं किया गया था, बल्कि शिया समुदाय द्वारा ईरान के समर्थन में। मैंने आपको वीडियो में बताया भी है कि ईरान के जो रिवोल्यूशनरी गार्ड हैं वह जब वहाँ पे गए और उन्होंने कहा कि उनको ट्रेनिंग दी शिया समुदाय को, और फिर पूरी तरह से उनको क्या किया, एक आर्मी के रूप में कन्वर्ट किया। सुन्नी समुदाय को समर्थन दे रहा था सऊदी अरबिया। तो कुल मिला के पहला स्टेटमेंट क्या है, गलत है, बाकी स्टेटमेंट क्या है, सही है। तो इस तरह से आपका सत्य कथन कौन सा हो गया, ये। आगे बढ़ते हैं। ओपन बजट सर्वे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। अब यह है कि यह इंटरनेशनल बजट पार्टनरशिप द्वारा जारी किया जाता है, आपको पता होगा। कथन दो है, जीरो से लेकर सौ के मान पर देशों को रैंकिंग प्रदान की जाती है, अर्थात एक मिनिमम जो वैल्यू प्राप्त कर सकता है कोई देश जीरो और मैक्सिमम क्या कर सकता है हंड्रेड, इसके बीच में ही रैंकिंग प्रदान की जाती है। हाल ही में जारी सर्वे में न्यूजीलैंड को सर्वोच्च स्थान प्राप्त हुआ है। अब आपको पता होगा हुआ है कि नहीं हुआ है। तो देखिए अब एक एक करके कथनों का हम जो है कि चयन करते हैं। तो हमें क्या करना है, देखिए इसमें सत्य कथन का चयन करना है। तो इसमें जो, जो आंसर होगा ए, क्योंकि सभी कथन क्या हैं, सही हैं। आपको पता है इंटरनेशनल बजट पा-, जो पार्टनरशिप है, इसी के तहत इसका जो स्थापना हुई थी 1997 में हुई थी। यूएसए की ये संस्था है और क्या करता है, ये देखता है कि अगर जो बजट जो प्रस्तुत किया जाता है उसकी ट्रांसपेरेंसी कितना है, लोगों की भागीदारी कितना है, लोग वहाँ के बजट को समझ पा रहे हैं कि नहीं, सरकार डेटा को सही से दे रही है कि नहीं। तो ये जीरो से लेकर हंड्रेड तक के मान दिए जाते हैं और न्यूजीलैंड को सर्वोच्च स्थान प्राप्त हुआ है, बिल्कुल सही है। तो इस अर्थात तीनों हमारे स्टेटमेंट सही है, तो आंसर होगा ए। आगे बढ़ते हैं, निम्न देशों में से ओपन बजट सर्वे का सर्वोच्च स्थान किस देश को प्राप्त हुआ है? अर्थात भारत को अगर हम निकाल दें, उसके पड़ोसी मुल्कों में देखें तो इनमें से सबसे अच्छा स्कोर किसका है ये आपको बताना है। आपके पास ऑप्शन है पाकिस्तान, चीन, नेपाल, म्यांमार। अब आप डिसाइड करिए आपको कौन है। तो इसमें जो सबसे अच्छा स्कोर है वह है आपका नेपाल का, और नेपाल का जो पोजीशन है, अंक प्राप्त हुए हैं वह हुआ है 41। जैसे इंडिया को तिरपनवां स्थान प्राप्त हुआ है 117 देशों की सूची में, और जो तिरपनवां स्थान प्राप्त हुआ वो इस वजह से हुआ है कि भारत का जो स्कोर है वो 49 है, ठीक है। अब देखिए जो नेपाल का स्कोर है वो 41 है, म्यांमार का और पाकिस्तान का स्कोर 28 है, और चीन का जो स्कोर है और कम है वह 19 अर्थात सिर्फ और सिर्फ 19 है। और इस तरह से आ, मैंने इंडिया का कितना बताया आपको 49 स्कोर प्राप्त हुआ है, नेपाल को कितना हुआ 41। तो कहीं ना कहीं नेपाल भारत के बाद इनमें जो है कि सबसे अच्छा स्कोर किसको प्राप्त हुआ, नेपाल को। म्यांमार और पाकिस्तान 28-28 अंक इनको प्राप्त हुए, चीन की दशा इसमें सबसे खराब है।
आगे बढ़ते हैं, निम्न में से किस देश द्वारा क्रेवलिंग पेग सिस्टम को अपनाया गया है? अब पता नहीं कौन सा सिस्टम है, आपको पता होगा। तो इसमें है ऑप्शन है आपके पास श्रीलंका, भारत, यूके, इनमें से कोई भी नहीं है भी ऑप्शन है। तो क्रेवलिंग पेग सिस्टम क्या होता है, पहले मैं इसको समझा दूं। ये क्रेवलिंग पेग सिस्टम क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा कि डॉलर के सापेक्ष जो कि रुपया होता है वो परिवर्तित होता है। जैसे हम भारत के रुपये में देखें तो हमने देखा है कि हमारा एक जो है कि एक डॉलर के सापेक्ष रुपया कभी सत्तर पे भी पहुंच गया है, अभी सेवेंटी सेवन पे भी है, कभी ये जो है कि साठ पर भी आ गया। तो कहीं ना कहीं ये जो रुपया का कमज़ोर होना है, ये जब एक रेंज फिक्स कर दिया जाए कि इसमें कोई भी जो भी उतार चढ़ाव होगा वो सेवन टू एट परसेंट या फाइव टू सिक्स परसेंट से ज़्यादा नहीं होगा, अर्थात ना ही तो रुपया ज़्यादा ऊपर चढ़ेगा ना ही ज़्यादा नीचे गिरेगा, अर्थात जो रुपया या जो भी मुद्रा है वो डॉलर के सापेक्ष लगभग स्थिर रहेगा। इसी को बोलते हैं क्रेवलिंग पेग सिस्टम। और यह जो अपनाया गया है आपको पता है, तो इनमें से क्या होगा, यह एक जो है कि डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि इसके किसके द्वारा, वियतनाम के द्वारा अपनाया गया है। और मैंने जब आपसे बताया था कि क्यों कंपनियां जो है कि चाइना से वियतनाम जा रही हैं, इंडिया क्यों नहीं आ रही, तो उसमें बताया था मैंने क्रेवलिंग पेग सिस्टम इसका एक कारण है। खैर आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। सऊदी अरब की सीमा निम्न में से किन देशों के साथ लगती है? यह प्रश्न जो है चूंकि सऊदी अरब कई तरह कई खबरों में बना हुआ था तो उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए ऑप्शन है आपके पास Yemen, Oman, UAE, Qatar, Kuwait और इराक। अब आपको बताना है किसके साथ इसकी सीमा लगती है। विकल्प है आपके सामने। अब आप इसको थोड़ा सा खूब दिमाग लगा के इसको सॉल्व कर लीजिए। अगर आपने आंसर डिसाइड किया है डी बिल्कुल जो है कि सभी, तो बिल्कुल सही है क्योंकि सभी के साथ इसकी सीमा लगती है। लेकिन अगर आप बिल्कुल कंफ्यूज हो रहे होंगे कोई दूसरा देश, तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मैं एक बार देख लीजिए, इसका आपको क्लियर हो जाए। खैर आगे बढ़ते हैं। कासोवाल इंक्लेव हाल में चर्चा का कारण बना हुआ था। इस इंक्लेव का संबंध किस नदी से है यह आपको बताना है। तो यह जो इसका संबंध है वो रावी नदी से है। आपको मैंने बताया था पंजाब का गुरदासपुर जिले का यह इंक्लेव है और यह इंक्लेव क्या है, जब रावी नदी में जब पानी ज़्यादा होता था तो यह पूरे भारत से अलग कट जाता था और इस तरह से इसको प्रोटेक्ट करना कठिन कठिन होता था। इसी इंक्लेव पर भी क्या किया गया है, एक पुल बनाया गया है और वह पुल जो है कि बनाकर किसके द्वारा बनाया गया है, बी आर ओ के द्वारा बनाया गया, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा बनाया गया है और इसलिए चर्चा में बना हुआ था। तो रावी नदी का संबंध है, बाकी नदियों का नहीं। प्रोजेक्ट चेतक का संबंध निम्नलिखित में से किस संगठन से है यह आपको बताना है। तो इसमें आंसर है बी आर ओ अर्थात बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। जो मैंने कासोवाल इंक्लेव को बनाने के लिए मैंने बताया कि पुल बनाया गया है, वह किसने बनाया है, बी आर ओ ने। प्रोजेक्ट चेतक के तहत पंजाब, हरियाणा और राजस्थान वाले जो क्षेत्रों में जो सड़क का निर्माण किया जाता है, जो पुल वगैरह बनाए जाते हैं, वो किस प्रोजेक्ट के तहत आते हैं, प्रोजेक्ट चेतक के तहत आते हैं। तो स्टूडेंट आई होप आपने जो है कि इसको एंजॉय किया होगा, आपके अधिकांश प्रश्न जो है कि सही हुए होंगे। आप मुझे अपने प्रश्नों की संख्या बता सकते हैं कि कितने प्रश्न आपके सही हुए। Thank you so much.